राजस्थान कांग्रेस के प्रभारी SukhJindar सिंह रंधावा ने बुजुर्ग नेताओं को सत्ता का मोह छोड़ने की सलाह देकर सियासी चर्चाएँ छेड़ दी हैं। रंधावा ने कहा, बड़ी उम्र वालों को खुद सत्ता का मोह त्याग देना चाहिए, इसमें कहने की जरूरत नहीं होनी है, माइलस्टोन अपने आप बनना चाहिए। रंधावा कांग्रेस वॉर रूम में मीडिया से बातचीत कर रहे थे। रंधावा ने कहा, राजनीति में कट ऑफ एज हो नहीं सकती, कांग्रेस ऐसी पार्टी है जो युवाओं को मौका देती है। कांग्रेस अनुभवी बुजुर्ग नेताओं और युवाओं को साथ लेकर चलती है, युवाओं को आगे बढ़ाते रहते हैं। टिकटों में भी बुजुर्गों को बाहर करने के सवाल पर रंधावा ने कहा, जो जीतने वाला है उसे टिकट दिया जाएगा। इसका यह मतलब नहीं है कि बुजुर्ग हो गए तो घर से निकाल देंगे। सुखजिंदर सिंह रंधावा के बुजुर्ग नेताओं को इशारों में यह मैसेज दे दिया है कि उन्हें अब आगे चुनावी राजनीति में युवाओं के लिए जगह खाली कर देना चाहिए। विधानसभा चुनाव की टिकटों में कांग्रेस इस बार कमजोर पकड़ने वाले सत्तर पार नेताओं के टिकट काट सकती है। हालांकि जीतने वाले और फील्ड में पकड़ वाले बुजुर्ग नेताओं के लिए उनके बेटे बेटियों को टिकट देने का विकल्प अपनाया जा सकता है। कांग्रेस विधायक भरत सिंह ने कांग्रेस में भी नए युवाओं को आगे लाने और बुजुर्गों को सीट छोड़ने की सलाह दी है। भरत सिंह ने मुख्यमंत्री को भी अगली बार सीएम की दावेदारी छोड़कर युवाओं को आगे करने की सलाह देकर सियासी चर्चाएं छेड़ दी हैं। भरत सिंह ने कहा, मेरे सुझाव पर चलेंगे तो रिपीट करेगी गहलोत जी। खुल पर प्रेस कॉन्फ्रेंस करके मंच पर आएं और कहे कि मैं मुख्यमंत्री का दावेदार नहीं हूं, नए लोगों को आगे करूंगा। कल ही नक्शा प्लॉट जाएगा, मगर यह मोह छूटता नहीं है। सत्ता का नशा शराब के नशे से भी ज्यादा होता है। रंधावा ने भरत सिंह के बयान पर ही रिएक्शन में बुजुर्ग नेताओं को खुद ही सत्ता का मोह छोड़कर युवाओं को मौका देने की सलाह दी। रंधावा ने आगे बुजुर्ग और युवाओं को साथ लेकर चलने और बुजुर्ग को घर से नहीं निकालने का तर्क देकर बात को संभाला। रंधावा के बयान की टोन बुजुर्ग नेताओं को युवाओं के लिए रास्ता खाली करने की है। भरत सिंह ने सीएम Ashok Gehlot को ही अगले चुनावों से मार्गदर्शक मंडल में बैठने की सलाह दी। उसके बाद प्रदेश प्रभारी ने बुजुर्गों को खुद ही माइलस्टोन बनने की बात कहकर सियासी चर्चाएं जरूर छेड़ दी हैं। कांग्रेस में लंबे समय से युवाओं को आगे बढ़ाने पर बहस चल रही है। उदयपुर चिंतन शिविर में युवाओं के लिए संगठन से लेकर पार्टी पदों तक आरक्षण देने का प्रावधान करने का फैसला हो चुका है, लेकिन अभी तक उसे लागू नहीं किया है। भरत सिंह के बाद प्रभारी रंधावा ने भी उसी उदयपुर डिक्लेरेशन का हवाला देकर युवाओं को आगे बढ़ाने और बुजुर्ग नेताओं को सत्ता का मोह छोड़ने की सलाह दी है। राजनीतिक जानकारों के अनुसार कांग्रेस में चुनावी साल में हर बार इस तरह के बयान आते हैं और युवाओं को ज्यादा टिकट देने की बात भी चलती है, लेकिन चुनाव आते आते फिर पुराने पैटर्न और जिताऊ उम्मीदवार के आगे सब पैरामीटर पीछे रह जाते हैं।